हेलो नमस्कार आदाग आज आप लोग को दिखाने के लिए आए हैं बांका जिले में जहां डीएस पी से लेकर पुलिश वाले सभी के सभी फरजी मतलब पुरा ठाना ही फरजी निकला आप देख सकते हैं फिल्मों में ऐसा होता था लेकिन वर्तमान में बिहार में बांका जिले में देखने को मिला जहां पुलिस शे लेकर टी-एस-पी तक फरजी मतलब पूरा थाना ही फरजी निकला अध तक इस कदर बढ़ जाएगी किसी को मालूम ना था जिहां चौक ये नहीं बिहार के बाकाजला मुख्यालेवे पिछले आट महीने से फरजी थाना चल रहा था और किसी को इस बात की भनक तक नहीं थी इस तथाकते थाने के माध्यम से जालसाची के माध्यम से गरीब लोगों से पैसा एटने का काम बदस्तु चल रहा था बदवार को एले सुबा पुलिस ने छापे मारी कर शेहर क्यान राग रस्ठाउस में पढ़्जी तरीखे से संचालित हो रहे नकली थाने का गरदा फास किया चापे मारी में पुलिस ने पुलिस की परजी वर्दी में एक यूवक और एक युपती को भी गिरफ्तार किया नकली दरोगा बनी युपती आनिता देवी के पास से एक देशी कट्टा भी बरामत किया गया है उसने बताया कि ये कट्टा उसे वरिष्ट अधिकारियों के द्वारा सीखने के लिए दिया गया था और उसे नौकरी जार्कन के सीएम हेवन सोरेन की कहने पर दी गई है तुद गटिया कौन था ना पड़ता है? जिला? किसे बात की थी? किसे बात की थी? अभी जो नौम बोली फिर से बोलो जारकन मंतरी ब्यार बाली कर दिया? ब्यार कंट से ब्यार पुलिस का बाली जुड बोल रही है फरजी पुलिस स्थाने में मुन्शी का काम कर रहे फुली डूमर के लोडिया गाओं के रहने वाले रमेश कुमार और सुल्तानगंश के खानपूर के रहने वाली जूली कुमारी को भी हिरासत में लिया गया इसके साथ ही भागलपुर्जले के खानपूर में रहने वाले आकाश कुमार को भी पुलिस वर्दी और अन्य कई कागजात के साथ गिरफतार किया गया पुलिस द्वारा पूस्ताज में सब यारोपियों ने बताया कि वो अपने सीनियर आफिसर भोलायादव के इंडिश पर काम कर रहे थे वो लोग एक ट्रस्ट के नाम पर एक स्कॉट पुलिस टीम पटना के नाम पर इन्होंने बना रखा है एक ट्रस्ट जो की इनका काम है इन्होंने लिख रखा है कि एक जिला समादाष्टा कार्याल है पटना में ये लोग आवेदन लेते हैं और ये लोग का कहना है कि हम लोग पुलिस में भरती कराएंगे जो फिल्कुछ जाली और एक गलत तरह के सी रिकला और ये लोग का जो लोग पकड़ाए हैं सांथ में दो वर्दी भी पकड़ाया है जिसमें बिहार पुलिस का बैज भी लगा हुआ है और एक चोकिदार का बैज लगा करके था ये लोग लोकल पुलिस का बता गया है आरोपियों ने बताया कि काम के एविज में उन्हें हर दिन 500 रुपए धिहारी मिलती थी अब बताईए भला फरजी दरोगा और फरजी पुलिस के एकके दुख्य मामले जरूर सुनने को मिलते रहते हैं लेकिन यहां तो पूरा थाना ही फरजी निकल गया और नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है न उसको हिट करो